Hello friends, welcome TechAndroJava YouTube channels. इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम टाइप ऑफ एरे के अंदर आज हम कवर करेंगे single dimensional array यानी वन डी एरे। इसको हम सिंपल एरे भी बोलते हैं हम अपने javaprogramming के अंदर, ठीक है। तो इससे जो मेरा पहले वाला वीडियो है उस वीडियो में मैं आपको कवर कराया हूँ इंट्रोडक्शन ऑफ एरे और एरे का डिफिनीशन क्या होता है, एरे को हम बनाते कैसे हैं और टाइप ऑफ एरे भी मैं आपको उसमें समझाया हूँ, ठीक है। तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो सबसे पहले आप उस वीडियो को देख लीजिए ताकि आपको वहाँ से जानकारी मिल पाए कि एरे होता क्या है, ठीक है। तब आप अगर इस वीडियो को देखेंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, ठीक है। लेकिन इस वीडियो के अंदर हम सिर्फ single dimensional array के ऊपर बात करेंगे और इस वीडियो में मैं आपको इसका इंट्रोडक्शन बताऊंगा, इसके ऊपर मैं programming करके दिखाऊंगा, उसके बाद इसका मेमोरी एलोकेशन कैसे होता है ये भी मैं आपको इस वीडियो में सिखाऊंगा, ठीक है। और इंटरव्यू में क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं आपसे या फिर आपके एग्जाम्स में कैसे क्वेश्चन आता है इस सिंगल डायमेंशनल से, ये भी मैं आपको इस वीडियो में कवर कराऊंगा। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं समझना इस, अ, single dimensional array को, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको इंट्रोडक्शन पार्ट में इसमें समझाऊंगा कि single dimensional array होता क्या है हमारे javaprogramming के अंदर, ठीक है। तो what is single dimensional array, तो डेफिनेशन है the single dimensional array is an array which has only single row and single column but not both is called single dimensional array. तो फ्रेंड, अ, जैसे हमने एरे की टाइप ऑफ एरे में हमने दो चीज़ें देखा था, एक तो single dimensional array और दूसरा मल्टी dimensional array. तो single dimensional array का मतलब हुआ कि आपका एक ऐसा एरे होगा जिसमें आपके पास या तो सिंगल रो होगा या फिर सिंगल कॉलम होगा, तो उसको हम बोलेंगे single dimensional array. कहने का मतलब हुआ कि मैं यहाँ पे एग्जांपल लिया हूँ, जैसे ही आप एरे बनाएंगे तो आपके पास या तो एक रो मिलेगा या फिर आपको एक कॉलम मिलेगा, ठीक है। और ये जो रो होगा ये डिवाइड होगा आपको इंडेक्स में और इसमें एलिमेंट आएंगे, ठीक है। तो इसको हम बोलेंगे single dimensional array. इसका डायमेंशन क्या है, एक ही है ना, या तो रो है या फिर कॉलम है। तो ये आता है आपका single dimensional array. लेकिन अगर आप इसमें रो भी लगा दे रहे हैं और फिर आप कॉलम भी क्रिएट कर लेंगे तो ये आपका सिंगल, अ, single dimensional array नहीं होता है।
ठीक है, तो आपको इंट्रोडक्शन पार्ट समझ में आया कि single dimensional array क्या होता है। Single dimensional array का सिंपल फंडा है, जैसे अगर आप या तो आपके पास रो होगा आपके एरे के अंदर या फिर आपके एरे के अंदर कॉलम होगा, तो उसको हम बोलेंगे single dimensional array. लेकिन इसमें बोथ नहीं होता है, या तो रो और कॉलम दोनों नहीं होता है। ठीक है, तो इसको हम बोलते हैं single dimensional array. अब मैं आपको इसका सिंटैक्स समझा देता हूँ। Single dimensional array या फिर मल्टी dimensional array, जो भी एरे होते हैं ना, तो एरे में हम जब भी पढ़ते हैं अपने java programming के अंदर, तो इसमें दो चीज़ें ध्यान रखते हैं, डिक्लेरेशन पार्ट, क्रिएशन पार्ट, और एक होता है आपका इनिशलाइजेशन पार्ट। तो अगर आप डिक्लेरेशन पार्ट, इनिशलाइजेशन पार्ट और क्रिएशन पार्ट समझ जाते हैं ना, तो आपका that means कि एरे का कॉन्सेप्ट बहुत बेजोड़ हो जाएगा। आप किसी भी इंटरव्यू को, किसी भी एग्जाम्स को क्रैक कर सकते हैं और आसानी से आप उसमें पास आउट हो सकते हैं। तो सिंटैक्स के अंदर सबसे होता है डिक्लेरेशन पार्ट। डिक्लेरेशन पार्ट में होता है कि जैसे हम एरे बनाना चाहते हैं तो वहाँ पे हम क्या करते हैं, हम सबसे पहले एरे को डिक्लेयर करते हैं। जैसे डिक्लेयर करने का सिंटैक्स होता है डेटा टाइप, उसके बाद वेरिएबल लिखते हैं और ये स्क्वायर ब्रैकेट्स लगाते हैं वेरिएबल के साथ, ठीक है, और यहाँ पे हम कॉलम लगाते हैं सेमी कॉलम, ठीक। तो ये हमारा बनता है डिक्लेरेशन पार्ट। कैसे, एग्जाम्पल में इंट में हमने एक डेटा टाइप लिया, वेरिएबल में हमने ए लिया और यहाँ पे हमने स्क्वायर ब्रैकेट्स लगाया इसके साथ और यहाँ पे सेमी कॉलन लगाया। तो अब जो ये है ना आपका, ये डिक्लेयर पार्ट हुआ आपका एरे का। जैसे ए जो है अब एरे है, जस्ट ये डिक्लेयर हुआ है, अभी इसका मेमोरी एलोकेट नहीं हुआ है। एलोकेट इसका मेमोरी तब होता है जब हम इसका क्रिएशन पार्ट करते हैं। तो क्रिएशन करने के लिए हम लिखते हैं क्रिएशन पार्ट के अंदर, जैसे यहाँ पे देखिए क्रिएशन पार्ट के अंदर हम लिखेंगे एरे का नाम, जो भी हम एरे बनाए हुए हैं, ठीक है। उसके बाद न्यू कीवर्ड लगाएंगे, उसके बाद डेटा टाइप लिखेंगे और एरे का नाम लिखेंगे और यहाँ पे हम साइज पास करते हैं, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे हम सेमी कॉलन लगाते हैं। तो हमारा ये बनता है क्रिएशन पार्ट। एग्जाम्पल के लिए जैसे हमने एरे डिक्लेयर कर दिया ए, ठीक है, हमारा एरे का नाम ए है, तो हम क्या करेंगे, इसका नाम लिखेंगे। जैसे ए है ना, तो यहाँ पे ए लिखेंगे, इक्वल टू लगाएंगे, न्यू ऑपरेटर लगाएंगे और फिर डेटा टाइप इसका लिखेंगे। ए एरे का डेटा टाइप क्या है, इंट है, तो यहाँ पे इंट लिखेंगे, ए लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर हम साइज पास कर देंगे और सेमी कॉलन लगा देंगे। तो अब क्या हुआ, हमारा ये जो डिक्लेयर हुआ था ना एरे, अब ये एरे क्रिएट हो गया, मतलब कि अब इसके लिए एक मेमोरी एलोकेट हो चुका है हमारे जेवीएम के अंदर।
ठीक है। और कभी-कभी क्या होता है ना कि आपको बहुत ऐसे प्रोग्रामर मिलेंगे जो कि डिक्लेयर, डिक्लेरेशन पार्ट और क्रिएशन पार्ट एक ही लाइन में कर लेते हैं। तो इसको करने के लिए आपको यहाँ पे ध्यान देना पड़ेगा, declaration and creation in a single line, इन दोनों को हम सिंगल लाइन में भी कर सकते हैं। कैसे करेंगे, सबसे पहले लिखेंगे इंट, जो आपका डेटा टाइप होगा एरे का, और उसके बाद यहाँ पे एरे का नाम होगा, इसके साथ स्क्वायर ब्रैकेट्स होगा, न्यू होगा और इंट होगा। उसके बाद यहाँ पे आप डायरेक्ट साइज पास कर देंगे। तो अब जो ये होगा ना आपका, अब ये आपका डिक्लेरेशन पार्ट और क्रिएशन पार्ट दोनों पार्ट एक ही लाइन के अंदर हो जाएगा, तो आपको programming करने में बहुत इजी हो जाएगा, ठीक है। तो आप एरे की ऐसा फैसिलिटी है कि आप दोनों तरीके से कर सकते हैं, डिक्लेयर अलग कर सकते हैं, क्रिएट अलग कर सकते हैं, या फिर आपको ऐसा लगता है कि नहीं मुझे डिक्लेरेशन और क्रिएशन दोनों पार्ट एक ही के अंदर करना है, तो फिर आप ये वाला अप्रोच यूज करेंगे अपने programming के अंदर, ठीक है। तो यहाँ तक आपका पॉइंट क्लियर हुआ, ठीक है। अब मैं आपको नेक्स्ट पॉइंट पे लेकर के चलता हूँ। जैसे अभी तक जो हमने काम किया था, तो उसमें क्या था कि हम डिक्लेरेशन क्रिएशन दोनों एक ही लाइन में करे थे। अब हम क्या करेंगे, उनको इनिशलाइज करेंगे। जैसे हमारा ये एरे है, डिक्लेरेशन और क्रिएशन एक ही लाइन के अंदर है ना, तो अब इसमें वैल्यू को इनिशलाइज करते हैं ना, तो उसको हम बोलते हैं इनिशलाइजेशन पार्ट। इनिशलाइजेशन पार्ट में क्या होता है, जैसे ही हम एरे क्रिएट करते हैं तो हमारा एक एरे यहाँ पे बन जाता है, ठीक, हमारे मेमोरी के अंदर। उसके बाद इसके अंदर कुछ ब्लॉक बन जाते हैं और इस ब्लॉक के अंदर हम एलिमेंट को जब हम स्टोर कराते हैं तो उसको हम बोलते हैं इनिशलाइजेशन पार्ट। और ये टोटल का नाम हमारा आता है एरे। ये साइज कितना है, सिक्स है ना, तो यहाँ पे हमारा जो एरे का साइज होगा सिक्स होगा, लेकिन एरे की जो इंडेक्सिंग स्टार्ट होती है हमेशा जीरो से स्टार्ट होती है, ठीक है। तो आपको zero one two three four five मतलब कि इंडेक्सिंग आपको पाँच तक मिलेगा, लेकिन एरे का साइज आपका होगा छः तक। अब इसमें हमें वैल्यू इंसर्ट करना है, तो कैसे करेंगे ये देखते हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे एरे का नाम, इसके स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर हम इंडेक्स पोजीशन लिखेंगे और इसकी इक्वल टू लगा करके वैल्यू देंगे, तो ये वैल्यू आपका चल जाएगा फर्स्ट इंडेक्स के अंदर। सेकेंड इंडेक्स के अंदर मतलब कि इंडेक्स नंबर वन पे हमें वैल्यू डालना है, तो हम लिखेंगे एरे ऑफ और स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर डालेंगे इंडेक्स नंबर, ठीक है। तो और इसके बाद इक्वल टू लगा करके वैल्यू लिखेंगे, तो हमारा अब ये वैल्यू चला जाएगा इंडेक्स नंबर वन पे। फिर नेक्स्ट इंडेक्स नंबर पे डालना है, जैसे दो पे डालना है तो हम यहाँ पे लिखेंगे एरे ऑफ टू और उसके बाद यहाँ पे फिफ्टी डाल देंगे, तो ये फिफ्टी चला जाएगा आपका इंडेक्स नंबर टू पे। लेकिन यहाँ पे मैं डाला हूँ इंडेक्स नंबर थ्री, तो ये जो है आपका, ये जो इंडेक्स नंबर थ्री आपका यहाँ पे है ना, तो ये जो थर्टी होगा यहाँ पे नहीं होगा, आपका यहाँ पे होगा।
ठीक है, तो इस टाइप से आप जितना भी एलिमेंट्स है, मतलब कि इंडेक्स हैं, उन इंडेक्स पे आप वैल्यू को इंसर्ट करते हैं, तो उस कॉन्सेप्ट को हम बोलते हैं इनिशियलाइजेशन पार्ट। ठीक है, तो मैंने आपको समझा दिया डिक्लेरेशन पार्ट एरे का, उसके बाद क्रिएशन पार्ट और उसके बाद इनिशियलाइजेशन पार्ट। ठीक है, ये सभी चीज़ें हम वीडियो में कवर कर चुके हैं। अब हम एक नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे जो कि और बढ़िया है। अब आप सोचते हैं कि नहीं, मुझे ऐसा करना है कि सभी डिक्लेरेशन, क्रिएशन और इनिशियलाइजेशन सभी पार्ट को हमें एक ही लाइन के अंदर लिखना है, तो हम लिखेंगे सिर्फ इतना ही, इंट एरे का नाम लिखेंगे, इक्वल टू लगाएंगे और यहाँ पे वैल्यू लिखते चले जाएंगे कोमा लगा करके ten twenty thirty forty fifty sixty, तो और यहाँ पे लास्ट में हम सेमी कलर लगा देंगे। तो अब क्या होगा, इसमें बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू जो है ना आपका साइज एरे का, वो इनिशलाइज हो जाएगा। हम नहीं करेंगे, ये कंपाइलर ऑटोमेटिक इसमें एक दो तीन चार पाँच छः, छः वैल्यू है ना, तो इस एरे का साइज छः हो जाएगा, इनिशलाइज हो जाएगा बाय डिफ़ॉल्ट। हम नहीं करेंगे, वो खुद ऑटोमेटिक हो जाता है इंटरनली। ठीक है, तो ये इस कॉन्सेप्ट का यूज करके हम in declaration, creation, initialization in a single line, मतलब कि एक ही लाइन के अंदर हम काम कर सकते हैं एरे के साथ। तो जैसे हम ये लाइन लिखेंगे तो हमारा एक एरे क्रिएट होगा, जिस एरे का साइज हो जाएगा सिक्स और इसमें वैल्यू आ जाएगा टेन आ जाएगा जीरो इंडेक्स पे, ट्वेंटी आ जाएगा वन इंडेक्स पे, थर्टी आ जाएगा टू इंडेक्स पे और फोर्टी आ जाएगा थ्री इंडेक्स पे, फिफ्टी आ जाएगा फोर पे और सिक्सटी आ जाएगा सिक्स पे। ये जो zero one two three four five आप देख रहे हैं ये एरे का इंडेक्स है और ten twenty thirty forty fifty sixty जो आप देख रहे हैं यह एरे की एलिमेंट्स है, यानी वैल्यू है। ठीक है, तो मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि देखिए जब आप एरे सीख रहे हैं तो आपको एरे की बेसिक कॉन्सेप्ट आपको जानकारी होनी चाहिए, तभी जाकर आप थोड़ा सा एरे अच्छे से सीख पाएंगे। ठीक है, अब मैं नेक्स्ट आपको एक पॉइंट लेकर के चलता हूँ। अगर आप इस टाइप से नहीं करना चाहते हैं तो फिर आप ऐसा भी कर सकते हैं, इंट में ए लिखेंगे, ब्रैकेट्स लगाएंगे, उसके इसके इसके बाद इक्वल टू न्यू इंट में, और यहाँ पे आप क्या करेंगे, स्क्वायर ब्रैकेट्स के बाद एक ब्रैकेट्स ओपन कर लेंगे, कर्ली कर्ली ब्रैकेट्स, इसके अंदर आप ten twenty thirty forty fifty sixty value pass कर देंगे। ठीक है, तो इसमें भी सेम काम होगा, एक एक दो तीन चार पाँच छः एरे ऑफ, मतलब कि एरे की जो साइज होगा सिक्स होगा इस टाइप से, और इसमें भी ten twenty thirty forty fifty sixty इसमें वैल्यू इनिशलाइज हो जाएगा।
ठीक है। और यहाँ पे जो आपका साइज है by default size stored here, मतलब कि इस पे अब कंपाइलर आपका बाय डिफ़ॉल्ट एरे का साइज स्टोर कर देगा, हमें स्टोर करने की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। तो एरे के कॉन्सेप्ट में बहुत टाइप से हम एरे डिक्लेयर भी करते हैं, क्रिएट भी करते हैं, ठीक है। लेकिन मैं इस वीडियो में आपको एकदम बेसिक तरीका बताया हूँ एरे क्रिएट करने की और इनिशलाइज करने की और डिक्लेयर करने की, ठीक है। तो आप अगर इस वीडियो को समझ जाते हैं तो आपका एग्जाम्स अच्छे से क्लियर हो सकता है, क्योंकि आपके पास टाइम बहुत कम होता है और आपको एग्ज़ाम भी देना है, सेमेस्टर एग्ज़ाम। तो आप बेसिक कोशिश कीजिए कि इस वीडियो में जितना चीज़ें हैं उतना चीज़ समझने की, ताकि आपका सेमेस्टर जो एग्ज़ाम्स आए अच्छे से क्लियर हो पाए, ठीक है। तो मैं अभी इसमें आपको डिफिनेशन बता दिया, उसके बाद आपको डिक्लेरेशन, क्रिएशन और इनिशलाइजेशन, ये सभी फंडामेंटल मैं आपको एरे की कॉन्सेप्ट में समझा दिया, जो कि सिंगल एरे है। अब मैं आपको इन सभी के ऊपर एक एग्जाम्पल करा देता हूँ, ताकि आपका और जो डाउट बच रहा है आपके साथ वह पूरा डाउट क्लियर हो जाए। और उस एग्जाम्पल को हम कंप्यूटर मशीन पर भी चला करके देखेंगे। तो चलते हैं, आप एक एग्जाम्पल करना है। हम एक एग्जाम्पल करने जा रहे हैं। एग्जाम्पल है declaration, creation and initialization program. हम एक ही एग्जाम्पल करेंगे जिसमें हम आपको बताएंगे एरर का डिक्लेरेशन और क्रिएशन और इनिशलाइजेशन, तीनों चीज़ें हम इसमें करके दिखाएंगे आपको। तब अब और आपको समझ में आएगा कि एरे का मैं जो कॉन्सेप्ट आपको समझाया हूँ उसका मतलब क्या बन रहा है, ठीक है। सबसे पहले हमने एक क्लास बनाया, ठीक, और क्लास का हमने नाम डाल दिया मैन। इस क्लास के अंदर हमने मैन मेथड लिख लिया जावा का, पब्लिक स्टैटिक वॉइड मैन। अब देखो इसके अंदर हमने एरे क्रिएट किया इंटीजर टाइप का, इंट में ए लिखा, ठीक, और स्क्वायर ब्रैकेट लगाया और जस्ट इसके बाद सेमी कॉलन लगा दिया। तो अब जो मैं इतना किया हूँ यह आपका डिक्लेरेशन पार्ट हुआ एरे का, ठीक। अभी इसके लिए मेमोरी एलोकेट नहीं हुआ है, ठीक है। अब इसके लिए हम मेमोरी एलोकेट करेंगे, मतलब कि एरे अब क्रिएट करेंगे। तो क्रिएट करेंगे तो एरे का नाम क्या है, ए है, तो ए लिखेंगे, इक्वल टू लगाएंगे, न्यू ऑपरेटर लिखेंगे, फिर एरे का टाइप क्या है, इंट है, तो इंट लिखेंगे। उसके बाद स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर एरे की हम साइज देंगे कि हम कितना साइज देना चाह रहे हैं एरे की। लेट से हमने, हम बना रहे हैं सिक्स साइज का एरे जिसमें हम सिक्स एलिमेंट स्टोर करा सके, ठीक है। तो हम यहाँ पे पास कर देंगे सिक्स और यहाँ पे सेमी कॉलन लगा देंगे। तो अब ये होगा हमारा क्रिएशन पार्ट, ठीक है। तो एल एरे के आपका डिक्लेरेशन पार्ट कंप्लीट हुआ, उसके बाद क्रिएशन पार्ट कंप्लीट हुआ। अब मैं आपको बताता हूँ इनिशियलाइजेशन पार्ट।
अब ये जो एरे है ना, ये इसकी साइज़ कितना है, सिक्स है। तो सिक्स है मतलब कि इंडेक्स नंबर वन होगा, टू होगा, थ्री होगा, फोर होगा, फाइव होगा, सिक्स होगा, होगा ना। तो हम अब इसमें वैल्यू डालेंगे। जैसे हमने डाला एरे का नाम क्या है, ए, ब्रैकेट्स के अंदर लिखा है स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर जीरो, इंडेक्स नंबर जीरो पे टेन चला जाए, इंडेक्स नंबर वन पे ट्वेंटी, इंडेक्स नंबर टू पे थर्टी, इंडेक्स नंबर फोर पे फोर्टी, इंडेक्स नंबर फोर पे फिफ्टी, इंडेक्स नंबर फाइव पे सिक्सटी, ठीक है। तो अब जो ये हम ten twenty thirty forty fifty sixty डाल रहे हैं ना इंडेक्स नंबर पे वैल्यू, तो इसको हम बोलेंगे इनिशलाइजेशन पार्ट, ठीक है। तो एक एरे के अंदर तीन चीज़ें होता है, एक तो डिक्लेरेशन पार्ट होता है, एक तो आपका क्रिएशन पार्ट होता है और दूसरा आपका इनिशलाइजेशन पार्ट होता है, ठीक है। इस चीज़ को आपको बहुत बढ़िया से समझ जाना है क्योंकि यही आपका मेन कॉन्सेप्ट है एरे programming सीखने का, ठीक है। तो जैसे हम अगर वैल्यू डालें तो इनिशलाइजेशन हुआ। एरे के लिए मेमोरी एलोकेट कराएँ with the help of new keyword की मदद से तो क्रिएशन पार्ट हुआ। अगर जस्ट हम एरे डिक्लेयर कर दें एक वेरिएबल के जैसा तो वह हमारा बनता है क्रिएश डिक्लेरेशन पार्ट, ठीक है। इतना बात समझ में आया। अब हम क्या करेंगे, इस जो हमने ten twenty thirty forty fifty sixty हमने वैल्यू डाला है ना एरे के अंदर, अब इसे हम डिस्प्ले करा लेंगे। डिस्प्ले करा लेंगे मतलब कि प्रिंट कराएंगे। तो प्रिंट कराएंगे कैसे, फॉर लूप लगा देंगे एक, और इंट में आई एक वेरिएबल ले लेंगे, आई को जीरो से चलाएंगे क्यों जो कि हमारा इंडेक्स एरे की होती है जीरो से स्टार्ट होती है, तो हम जीरो से चलाएंगे। उसके बाद आई को लेस देन सिक्स करेंगे, मतलब कि एक कम तक चलेगा हमारा लूप। उसके बाद आई प्लस प्लस होगा, उसके बाद system dot out dot print l n करके ए ऑफ आई की वैल्यू को हम प्रिंट करा लेंगे, मतलब कि index number zero one two three four five six जो भी वैल्यू आएगा वह वैल्यू यहाँ पे डिस्प्ले होता चला जाएगा। उसके बाद फॉर लूप क्लोज हो जाएगा, उसके बाद मेन मेथड क्लोज हो जाएगा, उसके बाद आपका क्लास क्लोज हो जाएगा, ठीक है। तो होगा इसमें ये, जैसे हमने ये टेन ट्वेंटी, ये ten twenty thirty forty fifty sixty set करा है ना एरे के अंदर, तो जैसे होगा मेमोरी के अंदर हमारा एक एरे क्रिएट होगा जिसका साइज हो जाएगा सिक्स, और इसमें जीरो इंडेक्स पे दस हो जाएगा, वन पे ट्वेंटी, टू पे थर्टी, थ्री पे फोर्टी, फोर पे फिफ्टी और फाइव पे सिक्सटी वैल्यू स्टोर हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद हम इस क्या करेंगे, और जैसे इस प्रोग्राम को हम सेव कर लेंगे, उसके बाद कंपाइल करेंगे और रन करेंगे तो हमारे आउटपुट हमें मिलेगा ten twenty thirty forty fifty sixty, ठीक है। तो ये आउटपुट आएगा, तो आपका ये बनेगा एक सिंगल एरे का प्रोग्राम।
ठीक है, अब देखो इसमें कॉलम एक ही तो है, column number one, column number two, column number three, column number four, तो कॉलम तो एक ही है ना, तो इसीलिए हम इसको बोलेंगे single dimensional array. इसमें डायमेंशन एक ही है। ठीक है, अगर हम चाहें तो इसको हम रो के वाइज में प्रिंट करा सकते हैं, इसको ऐसे हम प्रिंट करा सकते हैं। ठीक है, तो ये आपका एक एग्जाम्पल हुआ single dimensional array का इन java लैंग्वेज। लेकिन फ्रेंड इसमें आपको एक प्रॉब्लम है इस प्रोग्राम के अंदर। प्रॉब्लम ये है कि आपको एक बार डिक्लेरेशन करना पड़ रहा है, दूसरा टाइम आपको क्रिएशन करना पड़ रहा है, उस तीसरा टाइम आपको इनिशियलाइजेशन करना पड़ रहा है। मतलब कि इसमें आपको तीन काम करना पड़ रहा है। फर्स्ट आप एरे को डिक्लेयर कर रहे हैं, उसके बाद एरे को क्रिएट कर रहे हैं, उसके बाद एरे को इनिशियलाइज कर रहे हैं। तो इसमें ज़्यादा आपको प्रॉब्लम आ रहा है और इसमें कंफ्यूजन ज़्यादा है इस प्रोग्राम के अंदर। तो अगर आप सोच रहे हैं कि नहीं मैं यह डिक्लेरेशन, क्रिएशन और इनिशियलाइजेशन एक ही लाइन के अंदर करूं तो वह भी आप कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं उसके ऊपर और फिर मैं आपको एक एग्जांपल करा देता हूं ताकि आपको डिक्लेरेशन, क्रिएशन और इनिशियलाइजेशन तीनों सिंगल लाइन में आप कर सकते हैं। कैसे करेंगे उसको हम एक एग्जांपल से करके देखते हैं। ठीक है, तो इस सब एग्जांपल पे आपको ध्यान देना है। जैसे हमने लास्ट जो प्रोग्राम करा था उसमें प्रॉब्लम था कि हम डिक्लेरेशन, क्रिएशन और इनिशियलाइजेशन अलग-अलग कर रहे थे, ठीक ना। लेकिन अब इस प्रोग्राम के अंदर एग्जाम्पल नंबर दो के अंदर डिक्लेरेशन, क्रिएशन और इनिशियलाइजेशन एक सिंगल लाइन में करेंगे। उसको कैसे करेंगे हम समझते हैं। सबसे पहले एक क्लास हम बनाएंगे, पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन लिख देंगे, मेथड आर्गूमेंट java का। उसके बाद यहाँ पे हम एक एरे क्रिएट करेंगे इंटीजर टाइप का, ठीक, और इक्वल टू लगाएंगे, न्यू कीवर्ड लिखेंगे और इंट लगाएंगे, जो एरे का जो आपका टाइप है इंटीजर। उसके बाद स्क्वायर ब्रैकेट्स आप लगाएंगे। उसके बाद जस्ट यहीं पे आप वैल्यू इनिशलाइज कर देंगे, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty. हमने छः वैल्यू डाला, लेकिन आपको यहाँ पे ध्यान देना है, यहाँ पे हम एरे की साइज नहीं दे रहे हैं, तो हमारा कंपाइलर बाय डिफ़ॉल्ट इसका साइज कर देगा सिक्स, क्योंकि इसमें वैल्यू कितना है ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, मतलब कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः वैल्यू है ना, तो इस एरे का साइज हो जाएगा छः। अगर मैं यहाँ पे सेवेंटी लिख देता तो इस एरे का साइज होता था सात, ठीक है। तो इसमें बाय डिफ़ॉल्ट हमारा एरे का साइज स्टोर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान देना है आपको इक्वल ऑपरेटर नहीं लगाना है। तो डिक्लेरेशन, क्रिएशन और इनिशलाइजेशन हमने सिंगल लाइन में कर लिया, कर लिया ना, तो ये बहुत इजी है हमें ना programming करने में। ओके, तो उसके बाद हम इस सब वैल्यू को डिस्प्ले करा लेंगे। कैसे कराएंगे, फॉर लूप लगाएंगे, इंट में आई लिखेंगे एक वेरिएबल का नाम, और इसको हम चलाएंगे जीरो से, क्योंकि zero one two three four five indexing जो होती है एरे को जीरो से स्टार्ट होती है, तो हम कभी भी लूप को जीरो से चलाते हैं। उसके बाद आई को हम less than a dot length, a dot length मतलब कि जो एरे का साइज होगा ना उतना से कम रखेंगे। उसके बाद आई प्लस प्लस करेंगे। उसके बाद system dot out dot println करके ए ऑफ आई, आई का मतलब कि इंडेक्स पोजीशन, जीरो इंडेक्स पे जो वैल्यू आएगी वह वैल्यू डिस्प्ले होगा, वन पे डिस्प्ले होगा, टू पे, थ्री पे, जो भी इंडेक्स पे वैल्यू है वह हर एक टाइम हमारा लूप एग्जीक्यूट होगा और हमारी वैल्यू डिस्प्ले होती चली जाएगी। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे लूप क्लोज होगा, आपका मेन मेथड क्लोज होगा, उसके बाद आपका क्लास क्लोज होगा। ठीक है, तो जैसे ही हमने न्यू लिखा ना ये एरे, तो एरे का साइज हो जाएगा हमारा सिक्स, एक दो तीन चार पाँच छः, छः एलिमेंट है ना, तो इसमें एरे का साइज हो जाएगा सिक्स और इसमें ब्लॉक बन जाएगा छः। जीरो इंडेक्स पे टेन आ जाएगा, वन पे ट्वेंटी, टू पे थर्टी, थ्री पे फोर्टी, फोर पे फिफ्टी और फाइव पे ये सिक्सटी आ जाएगा। ठीक है, इस टाइप से हमारा एलिमेंट स्टोर हो जाएगा हमारे एरे के अंदर। ठीक, और जब इसमें हम प्रोग्राम को सेव करेंगे, कंपाइल करेंगे और रन करेंगे तो हमें आउटपुट मिल जाएगा ऐसा टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी और सिक्सटी। ठीक है, तो कुल मिलाकर कहने का मतलब हुआ ये हुआ कि हम अब एरे जो हम क्रिएट कर रहे हैं, डिक्लेयर कर रहे हैं और इनिशलाइज कर रहे हैं, एक सिंगल लाइन में कर ले रहे हैं। तो ये programming में, प्रोग्रामर के लिए बहुत अच्छा होता है और इजी होता है काम करना। ठीक है, तो ये पार्ट समझ में आ गया आपको। ओके, अब इसमें भी आपको एक तरीका से और कर सकते हैं, इसमें आप दो तरीके से और कर सकते हैं, मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। जैसे आप ऐसा भी कर सकते हैं, एरे जैसे ही आप क्रिएट करेंगे ना, तो यहाँ पे इक्वल टू लगा करके आप यहाँ पे साइज दे देंगे टेन ट्वेंटी, एलिमेंट डाल देंगे टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी फिफ्टी। तो अब क्या होगा, इसमें हम तो न्यू ऑपरेटर नहीं यूज किए हैं, लेकिन इस प्रोग्राम के अंदर हमने न्यू ऑपरेटर यूज किया हुआ है। तो यह जो हम न्यू ऑपरेटर यूज किए हुए हैं, तो इसका मतलब कि हम खुद से एरे क्रिएट कर रहे हैं। ठीक, लेकिन अगर हम यहाँ पे न्यू ऑपरेटर नहीं लिख रहे हैं, इसका मतलब कि हम खुद से क्रिएट नहीं कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा कंपाइलर खुद से क्रिएट कर देगा एक एरे। ठीक है, और उसमें वैल्यू डाल देगा टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी फिफ्टी। ठीक है, उसके बाद इस वैल्यू को हम डिस्प्ले करा लेंगे। इंट में हम एक आई वेरिएबल लेंगे और इसको हम जीरो से चला देंगे। I less than a dot length, a dot length मतलब कि एरे का जो साइज है ना, इससे कम तक चलाएंगे और आई प्लस प्लस करेंगे और लूप के अंदर हम लिख देंगे system dot out dot println a of I. A of I के मतलब क्या हुआ, इंडेक्स पोजीशन मतलब कि जीरो इंडेक्स पे वैल्यू है उसे डिस्प्ले होगा, ट्वेंटी होगा, थर्टी होगा, फिफ्टी होगा, फोर्टी होगा। यहाँ पे जैसे एरे जो स्टोर होता है हमारा कुछ इस टाइप से स्टोर होगा और एक एरे क्रिएट हो जाएगा जो इसका साइज होगा पाँच, एक दो तीन चार पाँच, पाँच एलिमेंट है ना, तो इसमें एरे का साइज हो जाएगा पाँच। टेन हो जाएगा आपका जीरो इंडेक्स पे, ट्वेंटी हो जाएगा वन पे, थर्टी हो जाएगा टू पे, फोर्टी हो जाएगा थ्री पे, फिफ्टी हो जाएगा फोर पे, ठीक है। और उसके बाद आप इस प्रोग्राम को सेव करेंगे, कंपाइल करेंगे और रन करेंगे तो आपको आउटपुट मिलेगा कुछ इस टाइप से, ten twenty thirty forty fifty. तो this is the all about concept of single dimensional array, ठीक है। यह single dimensional array का एक प्रोग्राम है, किस क्योंकि इसमें एक ही डायमेंशन है, या तो रो मिल रहा है या फिर आपको कॉलम मिल रहा है, ठीक है। तो आ, आपको ये जो मैं जितना भी कवर कराया हूँ आपको single dimensional array का कॉन्सेप्ट, इस कॉन्सेप्ट को आपको बहुत अच्छे से समझना है और उसके बाद आप अपने नोटबुक में लिखना है और जब भी आए एग्जाम्स में तो इसी चीज़ को आपको एक्सप्लेन करना है, ठीक है। तो I hope, मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा समझ में। तो अब इसे हम कंप्यूटर मशीन पर चला करके देख लेते हैं कि ये प्रिंट कैसे हो रहा है।
हेलो फ्रेंड्स, अब इस चीज़ को हम समझ लेते हैं अपने कंप्यूटर मशीन पे। अभी तक अब हम लोगों ने जितने पॉइंट्स पढ़ा है वह सभी थ्योरी था, अब हम प्रैक्टिकल समझेंगे एरे की कॉन्सेप्ट। तो जैसे हमने एक मैन क्लास बनाया, इस क्लास के अंदर मैन मेथड लिख लिया जावा का, उसके अंदर हमने एक एरे क्रिएट कर लिया ए, ठीक है। इसका टाइप हमने दे दिया इंटीजर टाइप का, ठीक है, मतलब कि इसमें हम इंटीजर टाइप की वैल्यू को स्टोर करा सकते हैं। एरे क्रिएट कर लिया न्यू ऑपरेटर की मदद से और यहाँ पे टाइप हमने दिखाया जैसे इंटीजर, क्योंकि एरे का जो टाइप है इंटीजर है तो हम यहाँ पे लिखेंगे इंटीजर। उसके बाद यहाँ पे देखिए स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर हम साइज ऑफ एरे नहीं देते हैं, ये बाय डिफ़ॉल्ट हमारा compiler size of array add कर देता है, ठीक है। जैसे हमने यहाँ पे एरे के अंदर डाला ten twenty thirty forty fifty sixty, तो इस वैल्यू के अकॉर्डिंग हमारा कंपाइलर इस स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर एरे की साइज डिफाइन कर देगा। जैसे हमारा एलिमेंट है ten twenty thirty forty fifty, यानी छः एलिमेंट है ना, तो अब जो हमारा एरे का साइज बन जाएगा छः बन जाएगा, ठीक। तो अब हम क्या करेंगे, इस एरे को डिस्प्ले करा लेंगे। कैसे, एरे नहीं, इसके अंदर जो एलिमेंट्स है इन सभी एलिमेंट्स को फॉर लूप लगाएंगे, आई को जीरो से स्टार्ट करेंगे इंडेक्स से, आई को एरे की साइज से हम कम रखेंगे और आई को प्लस प्लस चलाएंगे। System dot out dot print ln करके ए ऑफ आई हम प्रिंट करा लेंगे। आई मतलब कि आई डिनोट कर रहा है हमारा एरे की index position. Index number zero पे टेन है, इंडेक्स नंबर वन पे ट्वेंटी है, इंडेक्स नंबर थ्री पे थर्टी है, ठीक है, सो वन आगे की इंडेक्स नंबर आपको ऑलरेडी मालूम है, ठीक है। तो अब हम इस प्रोग्राम को क्या करेंगे, सेव करेंगे। सेव करके कंपाइल करेंगे और रन करेंगे तो हमें आउटपुट मिलेगा इस टाइप से ten, twenty, thirty, forty, fifty and sixty, ठीक है। तो this is the all about concept of single dimensional array in Java, ठीक है। और इसमें single dimensional array हम क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि इसमें डायमेंशन जो है एक ही है, या तो हमें रो मिल रहा है या फिर हमें कॉलम मिल रहा है। हम चाहें तो इस प्रिंटिंग को हम चेंज भी कर सकते हैं फॉर्मेट के, जैसे हमने अभी रो में प्रिंट कराया, कॉलम में प्रिंट कराया ना, हम चाहें तो इसे रो वाइज भी प्रिंट करा सकते हैं, ठीक है। फिर इस प्रोग्राम में आपको थोड़ा सा मैं समझा देता हूँ। यह जो हमने लिखा है ए डॉट लेंथ ना, या ए डॉट लेंथ हमारा एरे का साइज रिटर्न करके देता है, ठीक है। और यहाँ पे एरे का हमारा साइज हो जाएगा, इनिशलाइज हो जाएगा इंटरनली। एरे का साइज लेट से सिक्स है ना, तो यहाँ पे इंटरनली हमारा कंपाइलर ऐड कर देगा सिक्स। तो अब जो हमारा आई की जो साइज हो जाएगा, मतलब कि आई जो होगा छः से कम तक चलेगा। तो इसी टाइप से हम सिंगल एरे की programming करते हैं। और इस वीडियो से आपको अगर जानकारी मिली है, अगर आप एरे सीख चुके हैं तो आप इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर कीजिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.